हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Solution Mitra पे। और आज का क्वेश्चन हमारा है कि the domain of the function f x equal to one by x is. तो हमें पूछ रखा है कि ये हमें ये फ़ंक्शन दे रखा है और हमें इसका डोमेन पूछ रखा है और ऑप्शन आपके इस प्रकार से ए बी सी डी आप देख सकते हो। तो देखो भाई, डोमेन होता क्या है, सबसे पहले ये फ़ंक्शन होता क्या है। तो आप लोगों ने ये तो देख ही रखा होगा, सुन ही रखा होगा कि फ़ंक्शन एक ऐसी मशीन है, समझ लो। यहाँ से हम अगर कुछ इनपुट डाल रहे हैं एक्स, वो यहाँ जाके क्या हो रहा है, उसमें कोई प्रोसेस हो रही है और हमें आउटपुट वाई मिल रहा है। जैसे फैक्ट्री लगी है कोई, ठीक, यहाँ से हमने रॉ मटेरियल डाला, कच्चा माल, और यहाँ हमें कुछ प्रोडक्ट बना, उसका पक्का माल तैयार होके आया। तो सेम मैनर में यहाँ पे क्या होता है कि हमें कोई फ़ंक्शन दे रखा है, जैसे जैसे यही फ़ंक्शन है एक वन बाई एक्स, ठीक है। तो वन बाई एक्स, एक्स क्या है, रॉ मटेरियल है, यहाँ से रॉ मटेरियल डाला मैंने एक्स, ठीक। और यहाँ जो ये फैक्ट्री है, जो प्रोडक्ट है, इसमें क्या प्रक्रिया हो रही, क्या मतलब एक्शन हो रहा है इस एक्स पे कि इसका जो ये एक्स है ये वन बाई एक्स हो जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को जो वाई मिलेगा वो क्या मिलेगा, मेरे को वन बाई एक्स मिलेगा। सपोज मैंने यहाँ से पाँच दिया था, ठीक है, तो अब यहाँ आउटपुट में मुझे क्या मिलेगा, वन बाई फाइव मिलेगा। यानी वन बाई फाइव अगर आप भाग दे के देखो तो क्या आएगा, जीरो पॉइंट टू इस प्रकार से मिल जाएगा। यानी कि जो मेरा रॉ मटेरियल था ये किसी दूसरी फॉर्म में चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ पे डोमेन क्या होता है, डोमेन होता है, डोमेन कहते हैं जो ये इधर वाला ये रॉ मटेरियल है, समझ लो, जो ये वाला ये वाला पार्ट है इधर वाला जो मैं दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, ये डोमेन कहलाता है। एक्स की वो वैल्यूज जो मैं दे सकता हूँ वो क्या होंगी, डोमेन होंगी। तो अब यहाँ पे बताओ मेरे को कि मैं एक्स की कौन कौन सी वैल्यूज दे सकता हूँ, कौन कौन सी वैल्यूज दे सकता हूँ कि मुझे फंक्शन, ये ऐसे भी लिख सकता हूँ मैं इसको, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता था y बराबर एफ एक्स बराबर वन बाई एक्स। तो मैं x की कौन कौन सी ऐसी वैल्यू दे सकता हूँ यहाँ पे कि मुझे y की कोई एक फिक्स वैल्यू मिले, ऐसा कौन कौन से वैल्यूज x की हो सकती हैं। तो आप यहाँ पे देखो, मैं कुछ भी रखूँ x की वैल्यू, आप कुछ भी रख के देख लो, एक दो तीन चार अप टू इन्फिनाइट तक, ठीक है, एक दो तीन चार अप टू इन्फिनाइट तक। और ऐसे ही अगर मैं नेगेटिव में भी रखता, minus one minus two minus three minus four up to minus infinite तक, तो फिर भी ये डिफाइन होता, ये होता ना वन बाई माइनस टू है सपोज, तो ये माइनस का समथिंग आता है ना, तो मुझे y की कुछ ना कुछ वैल्यू फिर भी मिल रही थी। लेकिन एक कंडीशन यहाँ पे ऐसी है कि जब मुझे क्या होगा, ये जो वंश y है ये डिफाइन नहीं होगा x की वैल्यू पे। किस वैल्यू पे, अगर सपोज मैं x बराबर जीरो लेता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, y बराबर, y बराबर हो जाएगा वन बाई जीरो, और वन बाई जीरो, जीरो का किसी में डिवाइड करो तो ये तो क्या होता है, अनडिफाइंड होता है, डिफाइंड ही नहीं है, ये परिभाषित ही नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पे जीरो की एक वैल्यू ऐसी है जिसको रखने पे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है, तो उसको हटाना पड़ेगा मुझे। बाकी जो पूरा का पूरा नंबर अवेलेबल हैं वो हमारे एक्स की वैल्यू हो सकते हैं। यानी कि टोटल नंबर कितने अवेलेबल होता हमारे पास, सबसे बड़ा सेट कौन से नंबर का होता है, रियल नंबर का होता है ना सबसे बड़ा सेट, ठीक है। और तो रियल नंबर में मैं वैल्यू रख सकता हूँ इस एक्स की, है ना, कोई भी रियल नंबर रख सकता हूँ, लेकिन जीरो को छोड़ के। तो अब देखो कौन सा ऑप्शन सही है भाई, यहाँ पे ए वाला जो है वो बता रहा है रियल नंबर, ठीक है, सारे के सारे रियल नंबर, तो सारे के सारे तो नहीं रख सकता हूँ, ठीक। दूसरा ऑप्शन बता रहा है आर प्लस, यानी कि positive real numbers, positive real real numbers कौन से हुए, zero point one, zero point two, one two three से लेके इन्फिनाइट तक, ठीक है। जीरो से ये संख्या रेखा होती है ना, संख्या रेखा जीरो यहाँ पे है तो इधर प्लस के रहते हैं वन टू करके, इधर माइनस के रहते हैं वन टू नंबर लाइन पे। तो इधर वाले क्या हो गए, ये आर पॉजिटिव में आएँगे, धनात्मक रियल संख्याएँ, और ये इधर वाले होंगे जो वो क्या आएँगे, आर नेगेटिव, ठीक है। तो जैसे ये है, ये रियल नंबर का सेट है, उसमें से जीरो हटा रहा है, ये जीरो हटाने, ये एलिमेंट जीरो लिख रखा है इसके अंदर, इसका मतलब है कि ये जीरो जो एलिमेंट है इसको हटा रहा है ये, ठीक है। और तीसरा कह रहा है, ठीक है, ये ऑप्शन तो सही लग रहा है, बिल्कुल सही यही है। चौथा ऑप्शन गलत क्यों है, चौथा ऑप्शन भी देख लेते। यहाँ पे आर प्लस यूनियन जीरो, यानी कि ये कह रहा है कि एक तो पॉजिटिव रियल नंबर लूँ और जीरो भी उसमें ऐड करूँ, यूनियन का मतलब है, ठीक है, पॉजिटिव रियल नंबर हूँ, जीरो भी उसमें ऐड करूँ। तो देखो भाई, मतलब ये कुल मिला के नेगेटिव रियल नंबर हटा रहा है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, जीरो तो होना ही नहीं चाहिए, तो सी ऑप्शन ही है जो सही बैठ रहा है। तो इस प्रकार से इसका आंसर क्या होता, सी वाला ऑप्शन सही होता। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपने काम में व्यस्त रहिए। धन्यवाद।